जहां कारेक्रम को संबोधित कर रहे हैं उद्यभार जो दलित और पिछडों के किसान के मजदूर की गरीब की बात करती है भारते जंता पार्टी जो अमीरों की पार्टी है जो पूजी पतियों की पार्टी है अदानी अम्मानी की पार्टी है उनका गरीब लोगों से गरीब दलित या पिछड़े या लोगों से इस पार्टी का कभी भी कोई संबंद नहीं रहा है इनकी नीतियां हमेशा उन्हीं अरब पती खरीब पतियों के लिए बनती रही हैं इन्होंने हमेशा गरीब का सोशन किया है मैं आप से पूछना चाहता हूँ कि यहां पर आदर्निय हुड़ा साब जो मुख्य मंत्री थे तो गरीब समाज उसमें दलित और पिछड़ा बीस ये वर्ग सबसे ज़्यादा था जिनको सौसोगच के प्लॉट देने का काम किया था वो सौसोगच के प्लॉट जो तीन लाग बन में हजार दे दिये थे जो साथ लाग दिये जाने थे उन्हें प्लॉटों की योजना को बंद करने का काम किस ने किया इस भारतिय जनता पार्टी ने किया आपके बैकवर्ड कलास निगम हो या backward class commission हो आयोग हो इसका गठन किसने किया backward class के हितों के लिए आदर्निय हुद्दा साथ ने किया था माटी कला बोर्ड का गठन किसने किया आदर्निय हुद्दा साथ ने किया था केस कला बोर्ड का गठन किसने किया था आदेनी हुड़ा साभ ने किया था परजापत समाज को अलग से जमीन देने का गामों में किसका फैसला था कॉंग्रेस पार्टी का फैसला था कॉंग्रेस पार्टी ने हमेशा गरीब की मदद किये वजीफा देने का काम किया गरीब को तो कॉंग्लेस पार्टी ने दिया था इंद्रावास योजना के तहत मकान देने काम शुरू किया था तो कॉंग्लेस पार्टी ने दिया था बैकवर्ड क्लास निगम के 487 कलोड रुपे के करजा माफ करने काम किया था तो हुड़ा साथ ने किया था बैक्वर्ड क्लास को आप बताएं कि हुड़ा साथ जब मुख्या मंत्री थे तो बैक्वर्ड क्लास की क्रीमी लेयर आठ लाक रुपे थी उसको छे लाक रुपे किस ने किया था इन्ही मनोरलाल खटर जी ने पिछले साड़े नौ साल मनोरलाल खटर जी ने आठ लाक से घटा करके छे लाक की जिससे बैक्वर्ड क्लास को रिजर्वेशन का लाव ना मिल सके ये खटर साहब ने किया था और अब जब दो महीने चुनाव रहे गए हैं तो जो दस साल पहले काम था जो हुड़ा साब के जो दस साल पहले का जो आठ लाक का था वो अब आठ लाक किया है कि जब दो महीने रह गए हैं इनको ये भी बताना चाहिए कि लोने कित्री नौक्रियां दी कौसल विकास रोजगार निगम सबसे बड़ा धोका है इस परदेश के गरीब से दलित से पिछडे के साथ उसमें कोई रिजर्वेशन नहीं कोई मैरिट नहीं कोई तनखा आधी पर ठेकेदार ये सरकार बन ग प्रपर्टी आईडी में गलतियां थी मैं पूछना चाहता हूं इस सरकार से कि इनको माफी मांगना चाहिए पहले बताएं कि परवार पहचान पत्र प्रपर्टी आईडी में जब सारा विपक्स कॉंग्रेस जंस जगह जगह चिला के कह रहा था कि इस एक एक किलोमेटर की लंबी लायना लगी हुई थी ये परवार पहचान पत्र पर्मानेंट परेशानी पत्र बनकर रह गया था अगस्त तो अजार बीस में इन्होंने लागू की थी अब तक वो ठीक क्यों नहीं हुई ये दो मीने में ठीक कैसे हो जाएगी ये अपने कान में तेल डाल करके सोय हुए थे हम चिला रहे थे मीडिया चिला रहा था अख्वालों में बड़े बड़े कॉलम लिखे जा रहे थे तब इनको परवार पहचान पत्र प्रपर्टी आईडी की गलितियां नहीं मिली आज कह रहे हैं आज कह रहे हैं कि इसमें गलितियां हैं तो माभी मागो उन गर के पीले रासनकार कटे हैं वो किन लोगों के हैं इस परदेश के दलित और पीडित शोशीत और उपेक्षी समाज के वंची समाज के पिछड़े समाज के गरीब समाज के लोगों के साड़े नौ लाक गरीबों के पीले रासनकार काटने का महापाप इस सरकार ने किया है परव पहचान पत्र को हत्यार बना करके पॉने पांच लाग बुजर्गों की पैंसन काटने का महापाप इस सरकार ने किया है उसमें सारा जो गरीब आजम के खिलाफ इनकी सारी योजना हैं इस सरकार को खार फैंकने के लिए आप सब को एकठा होना पड़ेगा आपको मजबूती क साथ कॉंग्रेस पार्टी कॉंग्रेस पार्टी जिसका मतलब ही कावेरी गंगार सरस्वती से निकली हुई पार्टी है यह भाजपा भारत जलाव पार्टी जो नफरत पर आधारित है इस देश को बांटने पर आधारित है इस देश को धरम और मजब और जात ब्रादरी का जहर बो करके हमें बाटने का कि आगे कहा कि कॉंग्रेस पार्टी ने हमेशा गरीब की मदद की है बीजेपी अमीरों की पार्टी है पिछड़े समाज की बीजेपी ने अंदेखी की तो बड़ी खबार जाओ दैभार ने बीजेपी पर जम कर साधा निशाना कहा पिछड़े समाज की बीजेपी ने की है अंदेखी कॉंग इस पाची ने हमेशा गरीवों की मदद के इस वक्त।